हेलो friends, आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही बेहतरीन back neck design बनाना सीखेंगे। तो इसके लिए देखो मैंने पेपर पेस्टिंग निकाला हुआ है। तो इसकी लंबाई आपको जितनी भी लेंथ रखनी है बैक पार्ट में, उसमें से एक इंच प्लस करके लेना है। और बस यहाँ पर हम कपड़े मतलब पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड में करके रखेंगे और इसमें कपड़े पेपर पेस्टिंग के बंद भाग से हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे सबसे ऊपर की साइड। इसके बाद नीचे की साइड आपको जितना अंदर डीप में करना हो, मैं यहाँ पर चार इंच पर ले रही हूँ। और लेने के बाद यहाँ पर नीचे की साइड एक इंच छोड़ते हुए ऐसे गोलाई कर देना है, बिल्कुल इस तरह से, मतलब तीनों निशान मिलाते हुए चार चार इंच पर मैंने लिया हुआ था। बीच में सेंटर पर साढ़े चार इंच, नीचे चार इंच और ऊपर की साइड ढाई इंच। और ऐसे गोलाई करने के बाद बाहर की साइड से एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए हमने इसको कट कर दिया है। दोनों साइड सेम तरीके से हमने निशान लगा देना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको राउंड में कोई भी ऐसे कैप हो या फिर आप चूड़ी भी ले सकते हो अगर छोटी चूड़ी हो, या तो आप ऐसे ही छोटा कोई कैप ले लीजिएगा, ज़्यादा सही रहेगा। और बस इस तरह से बिल्कुल सेंटर पर सबसे पहले रखना है। रखने के बाद बस यहाँ पर बिल्कुल निशान मिलाते हुए यहाँ पर रखते जाना है और निशान लगाते जाना है। तो सारे निशान हम यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे इसी तरह से सेम तरीके से। तो पूरे ही गोलाई में हम यहाँ पर सेम तरीके से निशान कंप्लीट कर लेंगे। तो जब एक साइड का कंप्लीट हो जाए उसके बाद दूसरे साइड इस तरह से छाप लेना है। छापने के बाद उसी के ऊपर ऊपर से हम फिर से रखते हुए लगाएंगे कैप को निशान, तो फिर ज़्यादा अच्छे से क्लियर आएगा। इस तरह से ये हमने सारे निशान लगा लिया है। अब ये निशान लगाने के बाद हम क्या करेंगे, जो हमने जैसे निशान लगाया सेम उसी तरह से, मतलब जैसे जैसे हमने निशान पे चौक से निशान लगाया है कैप से, उसी तरह से हमें यहाँ पर बिल्कुल बराबर से कट कर देना है, क्योंकि ये हमारा पेपर पेस्टिंग है, मतलब चिपकाने वाला है। तो बस इसको हम कट कर देते हैं। तो देखो इस तरह से ये हमने अंदर की साइड से पूरा कट कर लिया है पैटर्न। ये हमारा गले का पैटर्न कुछ इस तरह से बनके तैयार होगा। इसके बाद अब हम इसको रखेंगे अपने मतलब कोई भी वेस्ट वाले कपड़े पे, लेकिन हल्का सा कलर मिलता हुआ हो, क्योंकि अस्तर में जब हम अस्तर वाला ब्लाउज़ बनाते हैं इतना कपड़ा नहीं बच पाता है कि हमें पूरा अस्तर मिल जाए। तो मैंने यहाँ पर जॉइंट कर करके यहाँ पर इतना बड़ा बनाया हुआ है। इसके बाद अब हम यहाँ पर जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है, एक साइड साइड से हाफ इंच कपड़ा छोड़ते हुए मैंने पूरा कपड़ा कट कर दिया है। अब जो हमने हाफ इंच अंदर की साइड कपड़ा छोड़ा हुआ है उसको अंदर की साइड को फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर बड़ी बखिया से पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर हमने सिलाई कंप्लीट कर लिया है। अब ये सिलाई कंप्लीट करने के बाद हम अपना बैक पार्ट ले लेंगे, जो कि हमने पूरा तैयार करके रखा हुआ है मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को जोड़ के। अब हम क्या करेंगे, इसका सेंटर निकालेंगे। तो सेंटर पर चौक से निशान लगा लेना है और हमने बैक पार्ट का सेंटर भी निकाल के चौक से निशान लगाए हुए हैं और बस इस तरह से रखेंगे।
अच्छे से, मतलब सेंटर में सेंटर मिला मिलना चाहिए, तभी हमारा गला अच्छे से परफेक्ट बनके तैयार होगा। और बिल्कुल सेंटर से हमें यहाँ पर एक बार बड़ी बखिया से सिलाई लगा देंगे केवल पेपर पेस्टिंग के बाहर तक। अब हम यहाँ पर जो हमारा पेपर पेस्टिंग उसके बिल्कुल साइड साइड से जैसे हमारा कट है पैटर्न उसी तरह से हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो जैसे हमारा यहाँ पर पैटर्न कट है ना, सेम उसी तरह से अच्छे से कोने निकालते हुए यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है, जिससे कि हमारी ये डिज़ाइन बिल्कुल क्लियर निकल के आए, कोई भी इधर उधर ना हो। तो बस इस तरह से यहाँ पे हम सिलाई लगा लेते हैं पूरे ही पैटर्न पर। तो देखो इस तरह से ये हमने पूरे पैटर्न पर सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको ऐसे फोल्ड करना होगा अंदर की साइड को। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, बिल्कुल हाफ इंच से भी कम एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए हम यहाँ पर पूरे में कटिंग कर लेंगे सेम पैटर्न के तरीके से। बस यहाँ पर हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। इसके बाद जो हमारे कोने हैं, हर एक कोने पे हम यहाँ पर छोटे-छोटे से कट लगा देंगे, जिससे हमारा ये आसानी से अंदर की साइड को फोल्ड हो जाएगा। बस यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से सीधा कर लेंगे। जो हमारा मार्जिन था, देखो जो हमने पैटर्न रखा था वो हमने सीधे साइड में रखा था, ठीक है। ये पलट के हमारा अस्तर वाले यानी कि उल्टे साइड में चला गया है। अब हम क्या करेंगे, जैसे हमारा यहाँ पर पैटर्न बनके तैयार हुआ है सेम वैसे ही हम ऊपर से यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से फिनिशिंग के साथ में। ये सिलाई लगाने के बाद हमारी डिज़ाइन में कुछ अलग ही डिज़ाइन बनके तैयार होगी। ये देखो पूरी फिनिशिंग आ चुकी है। ये सिलाई लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमारे डॉट का निशान था हम उसको ऐसे फोल्ड करेंगे और डॉट का भी सिलाई लगा लेंगे। जैसे हम डॉट कंप्लीट करते हैं नॉर्मल ब्लाउज़ में भी, तो इस तरह से दोनों डॉट कंप्लीट कर लेना है। तो ये हमारे दोनों डॉट बनके कंप्लीट हो गए हैं फ्रेंड्स। ये हमारी डिज़ाइन पूरी बनके रेडी है। I hope पसंद आई होगी वीडियो, तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।